Everyone, welcome to Target for IQ. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। My self Ravindra Kumar. तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे अलेवन September के सभी इंपॉर्टेंट्स करंट अफेयर। तो एक बार जो भी नई व्यूअर्स हैं वो सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और प्रेस the bell icon ताकि करंट अफेयर कोई भी नई वीडियो की अपडेशन हो आपसे छूटने ना पाए। तो चलिए कल की वीडियो का लास्ट के क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। पहले कल की वीडियो का लास्ट में आपसे क्वेश्चन पुट अप गया था, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है। काफ़ी स्टूडेंट ने सही आंसर दिया। कोशिश किया करें जितने भी स्टूडेंट्स वीडियो देखते हैं वो सभी आंसर दिया करें। तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस है, ठीक है। कहाँ पर स्थित है? पेरिस। आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन से शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका, हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में सर्वोच्च बल्लेबाज कौन चुने गए? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टी ट्वेंटी की अभी लेटेस्ट रैंकिंग जारी हुई है क्रिकेटर्स बल्लेबाज को लेकर के, तो उसमें कौन फर्स्ट प्लेस पर है? डेविड मलान। डेविड मलान है फर्स्ट प्लेस पर, जो इंग्लैंड के प्लेयर हैं। इससे पहले आपको वीडियो में कराया था कि आईसीसी की टी ट्वेंटी रैंकिंग में कंट्री की भी एक लिस्ट जारी हुई है, जो सर्वोच्च कंट्री है, टॉप पर कौन सी कंट्री है, तो वो ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। आप ये भी याद रखेगा। और आईसीसी की बात करें तो international cricket council, international cricket council establishment इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह जून, फिफ्टीन जून नाइनटीन ज़ीरो नाइन। और वर्तमान में जो इसके हेड हैं, चेयरमैन जो हैं, वो है शशांक मनोहर जी, और सीईओ जो हैं वो है मनु साहनी। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। बाकी आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दुबई, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो से दो देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने अपने ज़िले से बांग्लादेश के साथ अंतर्देशीय जलमार्ग खोल दिया है? वाटर वेव्स, ठीक है, इंटर स्टेट वाटर वेव्स खोल दिया है। तो वो कौन से राज्य ने खोला है? वो है त्रिपुरा, ठीक है। त्रिपुरा आप याद रखेगा। और त्रिपुरा आप यहाँ पर लोकेशन देखते हैं, यहाँ पर है त्रिपुरा, ठीक है। और ये बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है, ये भी फैक्ट याद रखेगा, बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है त्रिपुरा। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। हाल ही में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह, एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर के अनुसार केंद्र सरकार ने पाँच वर्षों के लिए सूक्ष्म सिंचाई, ये होता है आपका जो ड्रिप ड्रॉप इरिगेशन होता है, ठीक है, ड्रॉप इरिगेशन के अंतर्गत कितने लाख हेक्टेयर भूमि कवर करने की घोषणा की है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस तरह के फैक्ट आपके पूछ लिए जाते हैं जो एक लिमिटेशन में होते हैं। तो ये की है सौ लाख हेक्टेयर भूमि ड्रॉप ड्रॉप इरिगेशन के अंतर्गत, यानी कि जो बूंदों से सिंचाई होती है, ठीक है, पानी की बचत होगी इसमें और सिंचाई को बढ़ावा मिलेगा। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है, कितने हेक्टेयर, सौ लाख हेक्टेयर के लिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने सोशल मीडिया पर फर्जी सूचनाएं और अफवाहों को रोकने के लिए असोल चीनी या रियल शुगर नामक अभियान शुरू किया है? तो ये क्या है? बांग्लादेश ने, ठीक है। बांग्लादेश ने क्या है, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, आपको पता होना चाहिए। और बांग्लादेश की वर्तमान सीएम को, सॉरी पीएम कौन है? शेख हसीना है। अब्दुल हामिद वहाँ के राष्ट्रपति हैं। अब मैप में देख सकते हैं बांग्लादेश, और बांग्लादेश सबसे ज़्यादा जो सीमा बनाता है वो पश्चिम बंगाल से बनाता है, ये भी आप याद रखेगा। और त्रिपुरा तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है।
और बाकी इतने ही फैक्ट आप याद रखिएगा बांग्लादेश से। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। हाल ही में किसके द्वारा मत्स्य संपदा योजना, यानी कि मत्स्य संपदा योजना को किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा आपका इसमें, पीएम मोदी द्वारा। और इसकी जो योजना का नाम है पीएम एम एस वाई, यानी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ये इसकी फुल फॉर्म है, याद रखेगा। तो इसमें मैं बेसिकली क्या होगा कि मत्स्य पालन मतलब फिशेस जो पालन किया जाएगा, फिशेस फार्मिंग की जाएगी, उसके एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए ये सब किया जा रहा है। और इसमें जो खर्च होगा जो गवर्नमेंट की तरफ से, वो बीस हज़ार ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, ये भी आपको याद रखना है। और इसमें वैसे बात की गई है कि पचपन लाख लोगों को रोज़गार मिलेगा, मगर पॉसिबल लगता नहीं इस गवर्नमेंट में कि इतने लोगों को रोज़गार मिल जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। हाल ही में जारी यूएन की रिपोर्ट के अनुसार भारत में 1990 से 2019 के बीच बाल मृत्यु दर में कितने प्रतिशत की वार्षिक कमी दर्ज की गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कितने प्रतिशत की वार्षिक कमी दर्ज की गई है? तो ये दर्ज की गई है 4.5 परसेंट, ठीक है, यानी कि साढ़े चार परसेंट। ये बेसिकली जो आपका 1990 से 2019 के बीच वार्षिक रिपोर्ट है, ठीक है, वार्षिक जारी की गई है और ये काफ़ी कम हुई है इस बार। बाकी यूएन की बात करते हैं हम, तो यूएन यूनाइटेड नेशंस, और इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 24 अक्टूबर 1945 और हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क है, ठीक है, न्यूयॉर्क का headquarter, secretary general Antonio Guterres है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने संस्कृत ग्राम नामक एक कार्यक्रम शुरू किया है? संस्कृत ग्राम यानी कि संस्कृत नामक एक कार्यक्रम शुरू किया है। हालांकि जितने भी कार्यक्रम से प्लानिंग्स होते हैं वो इंग्लिश में ही वैसे ही लिखे जाते हैं। तो ये क्या है, उत्तराखंड सरकार ने, ठीक है, उत्तराखंड सरकार ने किया है। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड के जो सीएम है वर्तमान में वो कौन है, त्रिवेंद्र सिंह रावत। और उत्तराखंड से एक और क्वेश्चन याद रखिएगा, उत्तराखंड की जो ग्रीष्मकाल ग्रीष्मकालीन राजधानी है यानी कि जो समर सीजन कैपिटल है वो क्या है, गैरसैंण, ये अभी घोषित की गई है, ठीक है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया है? Means national school of drama यानी कि एनएसडी का प्रेसिडेंट नियुक्त किया है। तो ये क्या है, परेश रावल को, जो एक्टर हैं, जो अभिनेता है, ठीक है, इन्हीं को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं।
हाल ही में किस देश की संसद में किसके नोबेल शांति पुरस्कार के लिए डोनाल्ड ट्रंप के नाम से नामांकन प्रस्तुत किया गया है? क्वेश्चन में थोड़ा एरर है, लेकिन समझ लीजिएगा कि डोनाल्ड ट्रंप को 2021 का नोबेल पुरस्कार मिले, नोबेल पुरस्कार शांति पुरस्कार मिले, इसके लिए किस देश की संसद ने वहाँ पर ये नामांकन प्रस्तुत किया है? तो ये क्या है? नॉर्वे की, ठीक है। नॉर्वे की संसद ने वहाँ पर संस, अपनी संसद में एक ये जो आप कह सकते हैं मीन्स नॉमिनेशन किया है। तो नॉर्वे ने किया है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। और ये किस लिए किया है आपको पता ही है, हाल ही में यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात और इसराइल के बीच शांति समझौता हुआ है। उनचास वर्षों के बाद पहला खाड़ी देश बन गया है यूएई, जो इसराइल के साथ शांति समझौते को तैयार हुआ है। तो और इसमें मीडिएटर का काम डोनाल्ड ट्रंप जी ने किया था, तो इसी के लिए इनको नोबेल शांति पुरस्कार देने के लिए नॉमिनेशन किया गया है। तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वीर सावरकर के नाम पर एक फ्लाईओवर का उद्घाटन किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वीर सावरकर चर्चा में रहते हैं, आपको पता नहीं चाहिए। वीर सावरकर स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े थे और इन्होंने ही अट्ठारह सत्तावन की क्रांति को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो जो इनके नाम से फ्लाईओवर बनाया गया है वो है कर्नाटक, ठीक है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है, पता होना चाहिए आपको। कर्नाटक के C M B S Yediyurappa ji हैं, राज्यपाल वजुभाई बाला हैं। बात करते हैं कर्नाटक से इम्पोर्टेंट जितने भी फैक्ट हैं आज वो देख लेते हैं। पहले तो मैप में देख लीजिएगा आप कर्नाटक, यह है कर्नाटक की लोकेशन। बाकी कर्नाटक से रिलेटेड फैक्ट हैं आपको पता होना चाहिए। कर्नाटक का जो हुगली है, हुगली स्टेट, उसमें देश का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बना जा रहा है, ठीक है। कश्यू इंडिया ऐप किसानों के लिए, वो भी कर्नाटक में शुरू किया गया है, केश्यू इंडिया ऐप। नमस्ते हैंडशेक अभियान, वो भी कर्नाटक का है। एक और इम्पोर्टेंट है, 18 जून को मास्क दिवस पहली बार भारत में किस स्टेट में मनाया गया? कर्नाटक में मनाया गया, ठीक है। आ, बाकी आपका मित्र और कोरोना वॉच ऐप दोनों ये किसके हैं? ये भी कर्नाटक के हैं। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ सर, देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस जो सेवा शुरू की गई है वो भी कर्नाटक में शुरू की गई है। बाकी कर्नाटक के कुछ नेशनल पार्क है, जैसे बांदीपुर नेशनल पार्क है और आपका अंशी नेशनल पार्क है और बनेरघट्टा नेशनल पार्क है और नागरहोल नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें आपको याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आज का जो क्वेश्चन है वो है आदिवासी दिवस मनाया जाता है, तो आपको कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इन्हीं तरह के क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।